Gopal Italia ने मेरे साथ की छेड़खानी।
इसमें मेरा दुश्मन बना है Gopal Italia, क्योंकि उसने मुझसे छेड़छाड़ भी की थी। फिर भी मैं कार्यालय में गई और कार्यालय में इसने छेड़छाड़ भी की थी मेरे साथ, Gopal Italia ने।
Gopal Italia ने।
Gopal Italia ने मुझे होटल में बुलाया।
इन लोगों का बोलना है जैसे हमें बड़ा पद चाहिए तो आपको हम जहाँ बुलाए वहाँ पे जब बुलाए तब आपको आना होगा।
मतलब कि यहाँ आ जाइए, वहाँ आ जाइए।
हाँ, जिस जहाँ पे होटल में बुलाए तो होटल में आना पड़ेगा, जहाँ बुलाए वहाँ आना पड़ेगा। होटल में बुलाना यानी अब मतलब समझ लीजिए ना ये क्या होता है।
पैसे का खेल है सारा, टिकट बेचा जा रहा है।
जब तक पैसा फेंका हमने तब तक हम पार्टी में, जिसके बाद हमने पार्टी को पैसा देना कम किया, बंद कर दिया, तो उसके बाद हम डायरेक्ट हट ही गए ना पार्टी से, हमें डायरेक्ट साइड में ही कर दिया। यहाँ तक कि हमको पहचानने से भी मना कर दिया कि आप कौन हैं। ये सब पैसों के पावर पे हो रहा है, जिसके पास पैसा है ना उसी को लिया जा रहा है, यानी टिकट बेचा जा रहा है।
टिकट के लिए मुझसे 50 लाख रुपए मांगे।
आपसे कभी पैसे की मांग की गई आम आदमी पार्टी
की गई है कारपोरेशन के इलेक्शन में मुझसे मांग की गई है। उसके अलावा विधानसभा में भी इतना पैसा हो तो आप लड़ो, आपको टिकट मिलेगा। पहले यानी पचास लाख के ऊपर मुझे मांगा गया था।
मैं चुप नहीं बैठूँगी, मैं आवाज उठाऊँगी।
हाँ, मैं आवाज़ उठाना चाहती हूँ खुल के, क्योंकि जिस तरह उन्होंने मेरे साथ किया ना, अगले किसी के साथ ना करें।
नमस्कार, सुलगता सवाल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कांची बंसल। गुजरात में Kejriwal की पार्टी में बड़ी फूट पड़ गई है। आम आदमी पार्टी के नेताओं ने Kejriwal के खिलाफ ही प्रदर्शन शुरू कर दिया है। कई नेता Kejriwal पर लोगों से झूठे वादे करने के आरोप लगा रहे हैं, तो कई नेता पैसे लेकर टिकट बांटने का आरोप लगा रहे हैं। लेकिन इस बार Kejriwal के चहेते Gopal Italia पर गुजरात में आपकी महिला नेता ने इतने घिनौने आरोप लगाए हैं जिन्हें सुनकर आपको भी गुस्सा आ जाएगा। लिंबायत से Mamta Patil नाम की आप कार्यकर्ता का आरोप है कि Kejriwal के चहेते Gopal Italia ने न सिर्फ उनके साथ छेड़छाड़ की बल्कि उन्हें होटल में भी बुलाया।
पर इन लोगों ने साथ नहीं दिया। जब मुझ पर हमले भी किए गए ना, तब मुझे सामने से बोला गया कि आपको किसने बोला है वहाँ के झांसी की रानी बनने का। हाँ, सी आर पाटिल के गढ़ में हम, मैंने उसे उन्हें बुलाया ना कि मुझ पर हमला हुआ। इन लोगों को तो मालूम ही पड़ा होगा ना कि हमला हुआ है। तो Gopal Italia मुझे बोला था कि आपको किसने कहा झांसी की रानी बनने को। फिर भी मैं कार्यालय में गई और कार्यालय में इसने छेड़छाड़ भी की थी मेरे साथ, Gopal Italia ने।
Gopal Italia ने।
हाँ,
आपने कंप्लेन किया किसी को?
नहीं, कंप्लेंट किया था, कंप्लेंट करने की कोशिश की थी मैंने, तो इसने क्या किया, इसने मेरे खिलाफ एक्शन कर दिया था। हाँ, तो मैं इसके कारण कुछ दिन गांव से, शहर से बाहर भी रही, दबदबा दिखाया था, और इसी कारण मैं है ना कुछ दिनों तक बाहर गांव भी रही थी इसके कारण।
मतलब पोजीशन का दबदबा दिखाना चाहते हैं ये आप।
यानी मुझे इन लोगों ने वो क्या बोलते हैं, एक तरफ से है ना डरा धमकाया था।
नहीं, आप खुल के बात कीजिए, मैं खुद एक महिला हूँ, मैं आपकी दर्द को समझ सकती हूँ। आपको जब इतना ज़्यादा टॉर्चर किया गया, परेशान किया गया, आप पुलिस कंप्लेन कर सकती थी, पर एक्शन
पुलिस कंप्लेंट भी करने वाली थी, मैं एफआईआर भी करने वाली थी।
Gopal Italia की घिनौनी हरकत का खुलासा आप नेता ने ही कर दिया है। अब Kejriwal बताएं कि आगे क्या कार्रवाई होगी, ऐसे नेताओं को कैसे बख्शेंगे। इतना ही नहीं, Gopal Italia के लिए आगे Mamta Patil ने जो बातें कही वो और भी ज्यादा चौंकाने वाली थी।
भी सवाल आ जाता
का भी सवाल है, इसलिए उन्होंने बोला कि जाने तो जो हुआ सो हुआ, आगे अपने तरीके से करिए।
पर अब आप आगे क्या, अब आपको टिकट नहीं मिला, दूसरे को दे दिया गया, अब आगे आप क्या करना चाहते हैं?
हाँ, मैं आवाज़ उठाना चाहती हूँ खुल के, क्योंकि जिस तरह उन्होंने मेरे साथ किया ना, अगले किसी के साथ ना करें, इसलिए मैं आवाज़ बनना चाहती हूँ। उन सभी महिलाओं की आवाज़ बनना चाहती हूँ जो डर के मारे चुप बैठ जाते हैं। हाँ, उनसे ना राजनीति से नाता तोड़ लेते हैं, क्योंकि समझा जाता है नहीं कि राजनीति गंदी चीज़ है, उसमें मत जाओ।
और राजनीति से वो लोग नाता तोड़ लेते हैं इसी डर की वजह से।
सभी को टॉर्चर किया जाता है ना, आज मेरे साथ हुआ कल दूसरों के साथ होगा।
इसके साथ ही Mamta Patil का आरोप है कि Kejriwal ने पार्टी से पुराने नेताओं को साइड कर दिया और कई नेताओं को पार्टी में जगह दी ताकि पैसे लेकर टिकट बांटे जा सके। टिकट बेचने के खेल में स्टिंग के जरिए Kejriwal बेनकाब भी हो गए हैं। Mamta Patil ने खुलासा करते हुए बहुत बड़े आरोप लगाए हैं।
कारपोरेशन के इलेक्शन में मुझसे मांग की गई है आ, कि आप इतना पैसा रखो और टिकट।
कितने पैसे मांगे गए आपसे?
मुझे कारपोरेशन में दो से तीन लाख रुपए मांगे गए थे। हाँ, उसके अलावा विधानसभा में भी इतना पैसा हो तो आप लड़ो, आपको टिकट मिलेगा। पहले यानी पचास लाख के ऊपर मुझे मांगा गया था।
तो पैसों का पूरा खेल है, अगर आपने पैसे नहीं दिए तो फिर टाटा बाय बाय।
तो टिक हाँ, तो कटअप फिर बाय बाय टाटा।
लेकिन arvind kejriwal कहते हैं वो आम आदमी पार्टी है, गरीबों की पार्टी है, सड़क पे चलने वाली पार्टी
नहीं, कोई गरीबों की पार्टी नहीं है आम आदमी पार्टी, ये पैसों वालों की पार्टी है।
वो कहते हैं हम गरीबों की बातें सुनते हैं, हम खुद सच्चे।
और जो स्कूल में बताया गया ना, दिल्ली की स्कूल है कि इतना स्कूल बनाए जा रहे हैं, इतना साफ सफाई, इतना काम किया जा रहा है, ये सिर्फ एक से दो स्कूल में, बाकी कोई स्कूल नहीं है।
तो पैसों का खेल तो आम आदमी पार्टी में चल ही रहा है, लेकिन Mamta Patil का कहना है कि Gopal Italia उससे भी गंदा खेल खेल रहा है, लेकिन उनके ऊपर कार्रवाई नहीं बल्कि सह देकर उन्हें बढ़ावा दिया जा रहा है।
वैसे बड़ा इसमें मेरा दुश्मन बना है Gopal Italia, क्योंकि उसने मुझसे छेड़छाड़ भी की थी। हाँ,
तो arvind kejriwal का Gopal Italia के साथ क्या रिश्ता है? अचानक से नाम आ जाता है, क्या ये दोनों मतलब कोई रिलेशन है क्या?
इनका रिलेशन है, इसलिए इनका दोनों का चलता है। अभी इन्होंने हिंदू विरोधी नारे लगवाए, भाषण दिया, तो इसमें Kejriwal सर को कैसे क्या ये अच्छा लग रहे हैं, मुझे आप बताइए ना। Kejriwal सर को समझना चाहिए नहीं, ईमानदारी पार्टी बताते हैं ना, तो ईमानदारी कहाँ से आ रही है इसमें?
वो तो भगवान को नहीं मानते, विष्णु जी को नहीं मानते, इस तरह की बातें।
नहीं, किसी को नहीं मानते हैं, ये ना भगवान को मानते हैं ना किसी को मानते हैं, नहीं अपने पुराने कार्यकर्ताओं को मानते हैं। हमारे साथ जो हुआ वो नए कार्यकर्ताओं के साथ भी होगा।
तो जिस Gopal Italia पर आरोप यहां लगाए जा रहे हैं, ये वही आपका नेता है जिसने पीएम मोदी के खिलाफ कुछ दिन पहले ही विवादित बयान दिया था। पीएम मोदी को नीच किस्म का आदमी बताया था, जिसके खिलाफ बीजेपी सड़कों पर उतर आई थी।
Kejriwal से इसे पार्टी से बर्खास्त करने की मांग की गई थी। इसके साथ ही दूसरा एक और वीडियो Gopal Italia का सामने आया था, जिसमें वो महिलाओं को मंदिर और कथाओं में ना जाने की सलाह देते हुए नजर आ रहा था। इस विवादित बयान के खिलाफ भी बीजेपी ने Kejriwal की जमकर थू-थू की थी, क्योंकि ये उसी Kejriwal का चहेता है जो खुद को कभी कृष्ण का अवतार बताता है, कभी राम भक्त, लेकिन उसकी पार्टी के नेता हिंदुओं का विरोध करते हैं, हिंदू देवी देवताओं के खिलाफ शपथ दिलवाते हैं और Kejriwal ऐसे नेताओं पर प्यार लुटाते हैं। अब इनके नेताओं की बदसलूकी भी सामने आ गई है। कोई महिलाओं को बेइज्जत कर रहा है तो कोई पैसों का खेल खेल रहा है। तो पैसों को लेकर खुलासा सिर्फ Mamta Patil ही नहीं बल्कि राजू भाई भी कर रहे हैं। उन्होंने तो मोर्चा खोलते हुए Kejriwal के खिलाफ विरोध प्रदर्शन तक शुरू कर दिया है।
आम आदमी पार्टी चोर है, मतलब कि आम आदमी पार्टी ने धोखा किया है राजू भाई के साथ। राजू भाई दो, दो साल से महा कोरोना काल में बहुत मेहनत कर रहा था, तब राजू भाई को टिकट नहीं मिला है, इसलिए आम आदमी पार्टी चोर है।
तो अब Kejriwal के नेता ही उनकी पोल खोल रहे हैं, अपनी ही आम आदमी पार्टी को चोर बता रहे हैं और कह रहे हैं कि उन्होंने पार्टी के लोगों के साथ ही धोखा किया है और राजू भाई को ठग लिया है। कौन है ये राजू भाई, चलिए ये भी बताते हैं। दरअसल राजू भाई आम आदमी पार्टी के लिए काफी वक्त से मेहनत कर रहे हैं। उन्हें उम्मीद थी कि Kejriwal उन्हें गुजरात से टिकट देंगे, लेकिन Kejriwal ने आखिरी वक्त में उनके साथ धोखा कर दिया और टिकट को पैसों के लिए बेच दिया। वहीं अब Kejriwal को हिंदू विरोधी खालिस्तानी भी बताया जाने लगा है। खुद उनके नेता उनके खिलाफ बोल रहे हैं।
હિન્દુ વિરોધી પાર્ટી છે, દેશ વિરોધી પાર્ટી છે, આ ખાલિસ્તાની પાર્ટી ગુજરાતમાં જોવી જ નહીં. બરાબર, સો વાતની એક જ વાત કે આ પાર્ટી ગુજરાતમાં જોઈ નહીં. જય શ્રી રામ.
तो अब गुजरात में आपके कार्यकर्ता ही आम आदमी पार्टी को हिंदू विरोधी खालिस्तानी बता रहे हैं। तो आपने देखा कि गुजरात में Kejriwal का क्या हाल हो चुका है। पार्टी के नेता आपस में ही मारकाट मचा रहे हैं। दिल्ली से लेकर गुजरात तक बवाल मचा हुआ है। हर कोई यही बोल रहा है कि Kejriwal का पैसा दो टिकट लो वाला खेल चल रहा है, लेकिन गुजरात में Kejriwal को उसकी करतूत ले डूबेगी। अब तो आपके नेता ही दावा कर रहे हैं कि गुजरात में Kejriwal नहीं मोदी आएंगे, भगवा लहराएंगे, क्योंकि गुजरात को घोटालेबाज नहीं विकास चाहिए और गुजरात को विकास मोदी की बीजेपी सरकार ने दिया है। खैर, सर्वे भी यही बात बता चुका है कि गुजरात में Kejriwal का हाल बेहाल होने वाला है। सर्वे में तो Kejriwal को शून्य से तीन सीटें ही दिखाई जा रही हैं और Kejriwal है कि दावा कर रहे हैं कि गुजरात में वो सरकार बनाएंगे। घोटालेबाजी खत्म हो नहीं रही है, टिकट बेचने का आप नेताओं का खेल रुक नहीं रहा है और दावा सरकार बनाने का कर रहे हैं। लेकिन अब Kejriwal की असलियत जनता जान चुकी है, तो ऐसे में Kejriwal को यह उम्मीद लगाना कि गुजरात में वो आप आएंगे गलत होगा। अब तो देखते रहिए, वो दिल्ली में भी खदेड़े जाएंगे। सुलगता सवाल में आज के लिए बस इतना ही। नए मुद्दे के साथ आपके सामने फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. जय हिंद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।